आज के वीडियो में हम समझने वाले हैं कि आप किसी भी न्यायालय के किसी भी आदेश को या निर्णय को आप अपने मोबाइल पर डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। अगर आप अपने किसी भी प्रकरण के संबंध में किसी न्यायालय के निर्णय को या आर्डर को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो हो सकता है। तो देखिए दोस्तों, आपको सबसे पहले क्या करना है कि इस चैनल पर आप अगर नए हैं तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करना है। तो आइए आगे समझते हैं कि किसी भी न्यायालय के निर्णय अर्थात जजमेंट को या आदेश को किस प्रकार से आप अपने मोबाइल पर डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए, इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि सबसे पहले हमें अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना पड़ेगा। तो क्रोम ब्राउज़र को हम ओपन कर लेते हैं। क्रोम ब्राउज़र को हमने ओपन कर लिया। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद में आपको क्या करना है कि गूगल को ओपन कर लेना। गूगल को ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पर लिखना है, ऊपर यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर लिखना है आपको एम पी, ठीक है, M P H I G H, M P high court, ठीक है, एम पी हाई कोर्ट लिखना है। एम पी हाई कोर्ट लिखने के बाद में आपको सर्च कर देना है। तो हम इसको सर्च कर देते हैं। इसके बाद में आपके सामने जैसे ही सबसे पहली वेबसाइट आएगी, इस तरीके से सबसे पहली वेबसाइट जो आएगी हाई कोर्ट ऑफ मध्य प्रदेश, तो इस पर आपको क्लिक करना है। तो इस पर हम इसे क्लिक कर देते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पर आप जो देख रहे हैं ये, ये वाला जो लाल कलर का दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्या करना है कि इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से पूरा एक अलग से विंडो खुलेगा। तो यहाँ पर आपको नीचे दिखता होगा डेस्कटॉप साइट, ठीक है, ये डेस्कटॉप साइट जो दिख रहा है, इसके आगे जो बिंदु है यहाँ पर आपको इसको आपको टिक करना है। तो इसको हम ऐसे टिक कर देते हैं, ठीक है, इसको हम ऐसे टिक कर दिया इसको, तो इस तरीके से ये जो है डेस्कटॉप साइट में आपके सामने मोबाइल में पेज खुल जाएगा, ठीक है। तो इसके बाद में आपको क्या करना है कि इसको थोड़ा सा जूम करना है। जूम करने के बाद में आपको क्या करना है, यहाँ डिस्ट्रिक्ट कोड जो है यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको दिखेगा ये, यहाँ पर ये होम, ये judgement order, case status, case list, e copy, caveat, roster, district court, इस तरीके से खुलेगा। तो आप यहाँ क्या करेंगे कि डिस्ट्रिक्ट कोड जो है इस पर आप क्लिक कर देंगे। ये डिस्ट्रिक्ट कोड जो दिख रहा है आपको यहाँ पर, इस डिस्ट्रिक्ट कोड पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो डिस्ट्रिक्ट कोड पर हम क्लिक कर देते हैं। डिस्ट्रिक्ट कोड पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने एक नया पेज खुल जाएगा। नया पेज खुलने के बाद में आपको क्या करना है कि आपको यहाँ से जो है ये देखिए, आपको आर्डर या जजमेंट अगर निकालना है तो ये आर्डर और जजमेंट जो है ये देखिए यहाँ पर ये होम है, ठीक है, यहाँ पर आप देखते होंगे ये होम, ठीक है, इसके बाद में ये जजमेंट आर्डर, ठीक है, इसके बाद में ऐसे आगे बढ़ते जाएंगे, case status, cause list, e copying, Talwana, caveat, high court, family court, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको जो दिख रहा है ये, ये आपको जो दिख रहा है ये, ठीक है, आर्डर, जजमेंट और आर्डर, इस पर आपको क्लिक करना है। तो जजमेंट एंड आर्डर पर हम ऐसे क्लिक कर देंगे। जजमेंट एंड आर्डर पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने नया पेज खुलेगा। तो इसमें क्या करना है, आपको इस साइड आना है, ठीक है, यहाँ पर इस साइड आना है आपको और यहाँ पर आपको अपना जिला सिलेक्ट करना है। कहाँ पर? यहाँ से आपको अपना जिला सिलेक्ट करना है। अगर आप किसी ज़िले के रहने वाले हो तो जिला सिलेक्ट करना है, अगर आप किसी तहसील के रहने वाले हैं तो जिला पहले सिलेक्ट करना है ये वाला, फिर उसके बाद में आपको यहाँ से तहसील सिलेक्ट करना है, ठीक है। उसके बाद में आपको क्या करना है कि जिसे हम जिला सिलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ से हम, हम उज्जैन जिले के हैं तो हम उज्जैन जिला यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। ये उज्जैन हमने सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। उसके बाद में हम तहसील सिलेक्ट कर लेंगे, तहसील में हमने यहाँ पर महिदपुर तहसील सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। ये यहाँ पर महिदपुर हमने सिलेक्ट कर लिया इसको, तो महिदपुर के आगे टिक कर दिया। इसके बाद में क्या होगा कि आपके सामने इस तरीके से यहाँ पर जज की लिस्ट खुल जाएगी, ठीक है। तो आप यहाँ पार्टी नंबर से भी देख सकते हैं, अगर आपको पार्टी का नाम मालूम है, अर्थात आपको केस के पक्षकार जो है उनके नाम अगर मालूम है तो यहाँ पार्टी नेम से देख सकते हैं। आप वकील के नाम से भी देख सकते हैं, आपको अगर केस का नंबर पता है तो उस केस नंबर से भी देख सकते हैं, या फिर आप जज नेम से भी देख सकते हैं, ठीक है। तो अभी अगर आप इस पर क्लिक करेंगे, जज नेम से क्लिक करेंगे तो यहाँ सभी जज के नाम यहाँ पर खुलकर आपके सामने इस तरीके से आ जाएंगे, ठीक है, कि महिदपुर में कितने जज अभी वर्तमान में है। तो उनके लिए यहाँ पर करंट आएगा, ये जो है करंट जज, ठीक है, अर्थात ये पहले जज है, ठीक है, ये दूसरे जज है, उसके बाद में ये पांचवें, ये छठे, ये नौवें, ये दसवें, इस तरीके से यहाँ पर अभी करंट में, अर्थात ये करंट में अभी अर्थात वर्तमान में अभी यहाँ पर पदस्थ है, ठीक है। अब इसके अलावा अगर पुराने जज के आप फैसले देखना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पर प्रीवियस जजेस लिखा हुआ है, ठीक है, ये प्रीवियस जजेस लिखा हुआ है, तो इनके नाम से भी आप यहाँ पर जजमेंट देख सकते हैं। अगर इनमें से किसी भी जज ने कोई फैसला किया है तो उनके नाम से भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर अगला ऑप्शन जो आता है वह है केस नंबर से। तो केस नंबर जो रहता है वह गांव के लोगों को या फिर जो पक्षकार रहते हैं उनको पता नहीं रहता है, इसलिए आप केस नंबर से नहीं देख पाएंगे, क्योंकि यह केस नंबर में इस तरीके से आएगा तो आप यहाँ पर अनुमान नहीं लगा सकते कि आपका केस जो किस टाइप का है, ठीक है। तो इसलिए आपको क्या करना चाहिए, या तो जज नेम से आपको देखना है, या फिर आपको पार्टी नेम से, या फिर आपको लायर नेम से भी आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम जो है देखेंगे इसको पार्टी नेम से, यहाँ पर पार्टी नेम हम लिखेंगे, ठीक है। पार्टी नेम लिखने के बाद में आपको क्या करना है कि यहाँ पर पार्टी का नाम लिखना है। पार्टी का नाम से मतलब होता है, यहाँ उदाहरण के रूप में हम लिख लेते हैं जीवन, ठीक है, ये जीवन हमने लिख दिया, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आपको टाइप करना है वादी है या प्रतिवादी है, ठीक है। तो वादी का मतलब होता है कि जिस व्यक्ति ने केस पेश किया है, चाहे वह जो है शासन भी हो सकता है या फिर वादी हो सकता है, आवेदक हो सकता है, तो उसको वादी बोला जाएगा। अगर कोई पुलिस केस है, ठीक है, किसी के खिलाफ पुलिस केस था तो उसको प्रतिवादी के रूप में आपको यहाँ पर चिन्हित करना है। तो हम यहाँ पर प्रतिवादी के रूप में यहाँ पर इसको चिन्हित कर देते हैं, ठीक है। इसको यहाँ पर यहाँ टिक लगाना है हमें, ठीक है।
तो ये हमने प्रतिवादी के रूप में चिन्हित कर दिया। इसके बाद में आपको क्या करना है कि यहाँ पर सर्च जो दिखता होगा आपको, ये सर्च जो दिख रहा है इस पर आपको सर्च करना है। इस सर्च पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से जितने भी जीवन नाम के जितने भी केस है, ठीक है, ये शिवाबाई जीवन डाबिया, ये जितने भी जीवन नाम से आप देखते होंगे यहाँ पर कि ये देखिए इसमें भी जीवन है, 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 जितने जीवन नाम के जितने भी केस है वे सब आपके सामने खुलकर आ जाएंगे। अब इसमें से आपको पहचानना है कि आपका केस कौन सा है। तो आप कैसे पहचानेंगे कि जैसे मान लेते हैं कि ये पति पत्नी का केस था, ठीक है, ये पुलिस स्टेशन, ये देखिए ये पुलिस स्टेशन महिदपुर जीवन है, ठीक है, ये पुलिस स्टेशन आबकारी महिदपुर जीवन है, ये पुलिस स्टेशन महिदपुर जीवन है, ठीक है, तो इस तरीके से ये महिदपुर रोड जीवन है, ये राघवी जीवन है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि आपका केस कौन सा है, ठीक है। अब आप अगर किसी भी केस को डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसके लिए आप डाउनलोड कैसे करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए जैसे हम मान लेते हैं कि ये पंद्रह नंबर का जो केस है, ठीक है, ये पंद्रह नंबर का केस है, ये पंद्रह नंबर का केस है R C T three triple zero two eight five two zero one six, ठीक है। इसके आगे ये पुलिस स्टेशन झारड़ा जीवनलाल, ठीक है। तो इसको अगर आपको डाउनलोड करना है तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि इसके आगे जो लिंक दिख रही है आपको, ये ब्लू कलर में जो लिंक दिखेगी आपको, ठीक है, यहाँ पर जो ब्लू कलर में दिखेगी इस पर आपको क्लिक करना है। तो इस पर हम ऐसे क्लिक करेंगे, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने थोड़ी देर के बाद में इस तरीके से डाउनलोड होने के बाद में ये जैसे यहाँ पर खुला हुआ है ये पीडीएफ, ठीक है, तो इस पीडीएफ पर आपको क्लिक करना है। तो इस पीडीएफ पर हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद में जो भी आर्डर होगा या जजमेंट होगा वो आपके मोबाइल पर इस तरीके से ओपन हो जाएगा, ठीक है। डाउनलोड होने के बाद में आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से किसी को भी ये व्हाट्सअप भी भेज सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि ये थ्री डॉट जो आपको दिख रहे हैं ऊपर, यहाँ पर जो थ्री डॉट दिख रहे हैं आपको, इस थ्री डॉट पर आपको क्लिक करना है। इस पर आप ऐसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर एक बटन खुल कर आएगा, ये सेंड फाइल, ठीक है, ये सेंड फाइल। तो इस सेंड फाइल पर आपको क्लिक करना है। तो सेंड फाइल पर हमने क्लिक किया तो इसके बाद में क्या होगा कि ये देखिए यहाँ पर सारे ऑप्शन खुल चुके हैं कि यहाँ पर आप जो है इसको कितने तरीके से भेज सकते हैं। ये क्विक शेयर से भेज सकते हैं, शेयर मी से भेज सकते हैं, नियर शेयर से भेज सकते हैं, सेव टू ड्राइव में भी आप अपने मोबाइल में भी सेव कर सकते हैं इसको, आप ईमेल से भी भेज सकते हैं, आप व्हाट्सअप से भेज सकते हैं, ब्लूटूथ से भेज सकते हैं, कन्वर्ट टू जेपीजी में भी आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा भी कई ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखेंगे। तो हम यहाँ से जैसे इसको मान लेते हैं कि व्हाट्सअप के माध्यम से इसको भेजना चाहते हैं, ठीक है, तो हम क्या करेंगे कि व्हाट्सअप जो है इस पर हम क्लिक कर देंगे। तो जैसे व्हाट्सअप पर हमने क्लिक किया तो व्हाट्सअप पर क्लिक करने के बाद में ये इस तरीके से मेरे इसमें व्हाट्सअप अभी बंद है, तो आप व्हाट्सअप पर चले जाएंगे और जिस भी व्यक्ति को आप भेजना चाहते हैं वहाँ से आप किसी भी व्यक्ति को व्हाट्सअप भी भेज सकते हैं। और आप जब व्हाट्सअप पर भेज देंगे तो वहाँ से आप किसी भी कंप्यूटर के माध्यम से इसको प्रिंट भी कर सकते हैं। तो मैं विश्वास रखता हूँ कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।